जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं एक सेंटर की Relation Bharti की डेट चेंज हो चुकी है। कौन से सेंटर की है ये भी मैं आपको बताऊंगा, कब से कब तक चलेगी ये भी इस वीडियो में बता दूंगा। जो आप हमारी स्क्रीन पर ये चार्ट देख रहे हैं ये पूरा चार्ट है, ओरिजिनल चार्ट है, सेंटर की ओर से निकला है। आपको मैं पूरी इसकी जानकारी बताऊंगा, कौन सी इसमें ट्रेड है और स्पोर्ट्स वाले बच्चे जा सकते हैं नहीं जा सकते, पूरे इंडिया से इसमें बच्चे जाएंगे नहीं जाएंगे, आपको सब कुछ जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर आए हैं पहली बार तो भाई प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जैसे कि हमने किया हुआ है। आपका रेड बटन होगा उसको प्रेस कर देना सबसे पहले, और उसके साइड में आएगा ये बटन बेल का आइकन, इसे भी ऑल पर सेट कर देना। इससे क्या होगा कि हम कोई भी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में तुरंत पहुंच जाएगा। दोस्तों आपको हमारे चैनल पर काफ़ी वीडियो मिलेंगे, आप वहां से जाकर वीडियो देख सकते हैं, आपको पूरी जानकारी Relation Bharti की हमारे चैनल पर मिल जाएगी। चलते हैं दोस्तों हम अपने चार्ट की ओर, जो कि जो सेंटर की ओर से निकला था। मैं बताना चाहता हूं आपको फिर से, 11 Gorkha Rifle Regiment Centre, जो पहले आपकी जो ये भर्ती होने वाली थी 2 सितंबर से आपकी भर्ती होने वाली थी, पर दोस्तों अब यहाँ पर जो रीशेड्यूल चार्ट हुआ है और यहाँ पर डेट दी हुई है, मैं बताना चाहता हूँ 2 November से आपकी फिर से भर्ती स्टार्ट होगी, यानी कि जो सितंबर में भर्ती होनी थी अब नहीं होगी, आपकी जो अब भर्ती होगी 2 November से भर्ती होगी। दोस्तों मैंने उस वीडियो में सब कुछ बता दिया था, कौन से दिन किसको जाना है, ऑल इंडिया से जा सकते नहीं जा सकते, हम इस वीडियो में भी सब कुछ बता देंगे। दोस्तों 2 November को यहाँ पर आपका क्या होगा, सबसे पहले आपके रिलेशन सर्टिफिकेट चेक किया जाएगा और उसके बाद आपको एंट्री मिलेगी। एंट्री मिलने के बाद आपका PFT physical fitness test और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट आपके जो 2 November को होंगे। और दोस्तों अब मैं बात करूं यहाँ पर वो कौन से बच्चे जा सकते हैं, कौन सी कास्ट जा सकती है। अगर आप यहाँ पर हमारी स्क्रीन पर देखोगे तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मैं दिखाना चाहता हूँ भाई, नेपाल डोमिसाइल, जिनके पास नेपाल का डोमिसाइल है और वो भी भाई कौन से होने चाहिए, गोरखा कैंडिडेट होने चाहिए, वो भाई इस भर्ती में 2 November को जा सकते हैं। और दोस्तों क्वालिफिकेशन की यहाँ पर हम बात करें तो दोस्तों आपको पता ही है कौन कौन सी क्वालिफिकेशन है, देख लेना, आपको हमने बता ही दिया। और दोस्तों अब हम बात करें यहाँ पर अगर आप देखोगे हमारी स्क्रीन पर 3 November से दोस्तों 3 November से कौन सी भर्ती है दोस्तों, 3 November से यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये रो यहाँ पर भी सब कुछ आपका पहले डॉक्यूमेंट रिलेशन चेक होगा, फिर आपके यहाँ पर आपको ग्राउंड के अंदर लिया जाएगा, आपकी रनिंग होगी और सब कुछ प्रक्रिया चलेगी, PMT physical measurement और जितना भी जो कुछ होता है। और दोस्तों फिर यहाँ पर वही बंदे जा सकते हैं इंडिया, जो इंडिया से जिनका इंडिया का डोमिसाइल है और ओनली सिर्फ गोरखा गोरखा कैंडिडेट ही जा सकते हैं। रिलेशन वाले, स्पोर्ट्स भर्ती जिनके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है एंड BSc केविट्स। तो यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ भाई आपको, जो रिलेशन जो स्पोर्ट्स भर्ती देखेंगे भाई वो भी शायद वो ही बच्चे जाएंगे जिनके पास गोरखा कैंडिडेट है, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पर लिखा नहीं है कि भाई कौन कौन से जो कैंडिडेट जा सकते हैं इसके लिए, जो आप हमारे स्क्रीन पर देख रही हैं। और दोस्तों अब मैं बात करूँ यहाँ पर 3 November को फिर से आपका भाई ट्रेडमैन की भर्ती है, पर भाई वही बंदे इसमें जा सकते हैं जो 11 गोरखा के हैं। ठीक है दोस्तों, 11 गोरखा के जो कैंडिडेट हैं वही इस भर्ती में जा सकते हैं। और दोस्तों अब मैं बात करूं 4 November से 7 November तक आपके प्री डॉक्यूमेंट चेक होंगे। और दोस्तों RMDS room में आपके जो कहीं भी जो इन्हें दिया हुआ है वहाँ पर आपके प्री डॉक्यूमेंट चेक होंगे। और दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें 9 November को स्पोर्ट्स के जो आपके ट्रायल होंगे, यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक भाई 9 November को आपके स्पोर्ट्स के ट्रायल होंगे। और दोस्तों फिर हम बात करें यहाँ पर 10 November से आपके मेडिकल एग्जामिनेशन होगी, मेडिकल होगा आपका। और दोस्तों 4 जनवरी को आपको फाइनली जो डॉक्यूमेंट चेक होंगे और इश्यू फॉर एडमिट कार्ड, आपको एडमिट कार्ड की डेट दी जाएगी, आपको बता दिया जाएगा आपका टेस्ट कब का है। और यहाँ पर टेस्ट की डेट भी बता दी है पहले से ही इन्होंने। जो आपकी टेस्ट की डेट है दोस्तों 31 जनवरी है, कॉमन इंटरेस्ट एग्जाम। और दोस्तों कब से कब तक चलेगा, 12 बजे से आपका जो यहाँ पर 13 आवर्स लेके हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरी सेंटर की ओर से चार्ट जारी किया हुआ है, ये ओरिजिनल चार्ट है दोस्तों। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि दोस्तों जो 11 गोरखा राइफल रेजिमेंट सेंटर की Relation Bharti की डेट चेंज हो चुकी है। और मैं एक वीडियो बना रहा हूँ फिर से भाई, जो राजरिप रेजिमेंट सेंटर की भर्ती काफ़ी भाई पूछ रहे हैं भाई पोस्टपोन्ड होगी क्या होगी, कैंसिल हो जाएगी, तो मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा, उसमें आपको पता चल जाएगी राजरिप रेजिमेंट सेंटर की भर्ती के बारे में, कब से होगी कब से नहीं होगी, कैंसिल होगी नहीं होगी। तो दोस्तों हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। आपका रेड बटन होगा यहाँ पर, उसे प्लीज़ भाई सब्सक्राइब कर लेना। आपका ये है रेड बटन, मैंने तो ऑलरेडी कर चुका हूँ। और साथ ही साथ में जो बेल का आइकन है इसे भी ऑल पर सेट कर लेना। आपको अच्छी अच्छी वीडियो Relation Bharti की मिलती रहेंगी हमारे चैनल पर, आपके लिए ही चैनल बनाया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।